नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में स्वागत है। मैं हूं राम विश्वकर्मा। रूस और यूक्रेन के बीच छिड़े युद्ध के बीच पिछले एक महीने के दौरान अभी मंगलवार को ही एक ऐसी खबर आई थी जिसने इस युद्ध से जुड़ी चर्चाओं को ही बदल दिया था। ये सुगबुगाहट भी सुनाई देने लगी थी कि ये युद्ध अब अपने समापन की ओर बढ़ सकता है, क्योंकि मंगलवार को ही तुर्की के इस्तांबुल में रूस और यूक्रेन के वार्ताकारों के एक दल के बीच एक बैठक हुई थी। उस बैठक को लेकर यह कहा जा रहा था कि वो सकारात्मक रही थी। रूस की ओर से मुख्य वार्ताकार मेंडिस्की ने इसको लेकर एक बयान जारी किया था, जिसमें उसने कहा था कि कीव और उसके आसपास के शहरों में रूस अब अपने सैन्य अभियानों को कम करने की ओर बढ़ेगा। साथ ही उसने ये भी कहा था कि अब जल्दी ही दोनों देशों के राष्ट्राध्यक्ष इस युद्ध को खत्म करने के लिए मुलाकात भी कर सकते हैं। रूसी वार्ताकार के उस बयान के बाद परमाणु बम के प्रयोग की संभावनाओं से सहमे पश्चिम के कई देशों ने शायद कुछ राहत की सांस भी ली होगी, लेकिन यूक्रेन को रूस के इस आश्वासन पर शायद बिल्कुल भी एतबार नहीं है। यूक्रेन को रूस के इस बात पर भी संदेह है, क्योंकि उसे लगता है कि पश्चिम के भी कई देश ऐसे हैं जो चाहते हैं कि रूस यूक्रेन पर हमले और तेज कर दे। ऐसे में जब रूस के पास एक तरह का अप्रत्यक्ष समर्थन है तो वो भला इस मौके को अपने हाथ से क्यों जाने देगा। पिछले एक महीने से भी ज्यादा वक्त से इस्तांबुल में रूस और यूक्रेन के प्रतिनिधियों के बीच वार्ता चल रही है। ऐसे में इस बीच रूस की ओर से ऐसा बयान आना रूस के मन में संदेह पैदा कर रहा है। पश्चिमी देशों की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मंगलवार देर रात यूक्रेनी राष्ट्रपति Zelensky ने अपने एक बयान में कहा है कि यूक्रेनी लोगों को नौसिखिया नहीं समझा जाना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि पिछले 34 दिनों से जारी युद्ध और डोनबास में पिछले 8 सालों से जारी युद्ध से वे सीख ले चुके हैं कि सिर्फ ठोस परिणाम पर ही भरोसा किया जा सकता है। उन्होंने रूस के सैन्य अभियान को कम करने के आश्वासन पर भी संदेह जाहिर किया। Zelensky ने कहा कि कुछ क्षेत्रों में सैन्य अभियानों को कम करने का रूस का वादा भी शायद उसकी मिलिट्री यूनिट्स के रोटेशन के लिए गुमराह करने का ही एक तरह का पैंतरा था। हालांकि इस बीच रूसी वार्ताकारों ने यह भी स्पष्ट कर दिया है कि यूक्रेन के उत्तरी हिस्से और कीव में रूसी सैन्य अभियानों को कम करने का मतलब ये बिल्कुल भी ना निकाला जाए कि वो कोई युद्ध विराम चाहता है। रूस ने यहां ये भी स्पष्ट किया कि यूक्रेन के साथ इस संबंध में औपचारिक समझौता करने के लिए अभी लंबी बातचीत की जानी है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।